Global IT के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज जो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, जो हमारी fitter theory की क्लासेस चल रही थी ITI सेकेंड ईयर के लिए, उसका पार्ट 30 सॉल्व करेंगे। ठीक है, जो मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा उसका पीडीएफ आपको कहां से मिलेगा, उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना पड़ेगा www.globaliti.org। इस वेबसाइट पर जाकर के आप बिल्कुल आसानी से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे करना है मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर बता देता हूँ। आपको अपने मोबाइल फोन के गूगल पे सर्च करना है ग्लोबल ITI। जैसे ही सर्च करेंगे आपको पहली वेबसाइट globaliti.org के नाम से मिल जाएगी। यहाँ आपको क्लिक कर लेना। क्लिक करेंगे नया टैब कुछ इस तरह तो ओपन होगा। यहाँ पे जो ऑप्शन है होम, हमारे बारे में, नई अपडेट, ITI course, normally आपको ये ऑप्शन दिखाई नहीं देंगे। उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, उसके लिए अपने फोन में राइट साइड कॉर्नर में 3 डॉट होगा, वहां क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करेंगे सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पे आपको ITI course वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे सेकंड नंबर पे fitter theory लिखा हुआ मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करेंगे इस तरह से टैब ओपन होगा, नीचे को स्लाइड करेंगे, दो ऑप्शन है fitter theory फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर। आपको सेकंड ईयर वाले पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करेंगे नया टैब इस तरह से ओपन हो जाएगा, नीचे को स्लाइड करना है। यहाँ पे देखिए fitter theory second year PDF question bank new लिखा हुआ है। यहाँ पे यहाँ ऑप्शन भी दिए हुए, जिस पे क्लिक करेंगे वाला पार्ट बिल्कुल आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। चलिए हम चलेंगे अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कह रहा है हाइड्रोलिक पाइपलाइनों और घटकों में इंटरलॉक हवा के बुलबुले और पॉकेट के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले शब्द का नाम क्या है। मतलब अगर कोई हाइड्रोलिक पाइपलाइन है जिसमें ऑयल या फिर आपका लिक्विड फ्लो कर रहा है, तो उसमें अगर क्या हो जाए, हाइड्रोलिक पाइपलाइन में क्या हो, उसमें इंटरलॉक हवा के बुलबुले बन जाए या फिर पॉकेट बन जाए, तो उसके लिए हम लोग कौन सा शब्द इस्तेमाल करते हैं कि क्या बन गया है। तो जब भी हमारे किसी भी, देखिए ये पाइपलाइन है, पाइपलाइन में से द्रव फ्लो हो रहा है हमारा ऑयल का या फिर द्रव हमारे फ्लो जब होंगे इसमें से, तो उनमें क्या होंगे, हवा के बुलबुले बन जाते हैं, एयर बना लेता है, हवा के बुलबुले उसमें बना लेता है या फिर पॉकेट बना लेता है, तो उसको हम लोग केविटेशन बोलते हैं। केविटेशन का मतलब एक तरह से खोखलापन होता है ना, केविटेशन खोखलापन। तो हवा का बुलबुला बन जाएगा पानी के बीच में तो खोखलापन कर देगा वहां पे, तो उसको क्या केविटेशन, उसका जो हवा का बुलबुला बनता है ना, जो केविटेशन बनती है, उसका जो फिर स्थिर प्रेशर होता है, नॉर्मल प्रेशर से उसका प्रेशर कम हो जाता है, तो इसीलिए हम लोग उसको क्या बोलते हैं, केविटेशन बोलते हैं। क्या बोला जाता है, केविटेशन। देखिए ये चीज यहीं पे दिखाई गई है कि जैसे नॉर्मल हमारा द्रव का फ्लो हो रहा है तो स्ट्रीमलाइन फ्लो बोलते हैं, धारा रेखी प्रवाह बोलते हैं। पर जब केविटेशन वगैरह बनता है तो उसका प्रेशर कम हो जाता है। बाद में फिर लिक्विड वगैरह जब हमारे ऑयल या द्रव गर्म होते हैं तो उनकी क्या होती है, जैसे उनके फिर बहने की दिशा डिस्टर्ब हो जाएगी, वो आपस में डिस्टर्ब होके ढंग से नहीं बहते हैं। फिर देख रहे हैं यहाँ सीधे सीधे जा रहा था, यहाँ पे सीधे सीधे बह रहा था, लेकिन फिर द्रव हमारा इधर उधर भागने लगता है, सही से एक लाइन में नहीं बहता है, तो उसको टर्बुलेंट फ्लो कहते हैं। यह मैं आपको पहले बता रखा हूँ। और जब सीधा बहता है तो स्ट्रीमलाइन फ्लो कहते हैं। और इसी में केविटेशन बनने की वजह से वो दिक्कत आती है। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा, केविटेशन। स्टैटिक प्रेशर ये हम लोग पहले भी देख चुके हैं। स्टैटिक प्रेशर में क्या था, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर।
विभिन्न आकार के बर्तन थे लेकिन सब में द्रव भरा हुआ था, लेकिन इन्हें आकार से कोई मतलब नहीं था। हमारा मेन मोटिव यहाँ पे ये था कि जैसे जब विभिन्न आकार के बर्तनों में द्रव भरा जाता है तो अगर किसी एक बर्तन में जो प्रेशर होगा सब में समान प्रेशर हो जाता है। कैसे? तो अगर एक बर्तन में प्रेशर ज्यादा है तो क्या होगा, वह द्रव जो होगा उस द्रव को दूसरे बर्तन में तब तक भेजता रहेगा कि जब तक कि दोनों का प्रेशर समान ना हो जाए। तो इसलिए यहाँ पे देख रहे हैं अलग अलग टाइप के दो तीन बर्तन हमारे हैं, लेकिन सब में जो वाटर लेवल है ऊपर देख रहे होंगे, यह लाइन जो खींची गई है लिक्विड लेवल वाली, यह जो ब्लैक लाइन खींची हुई है, सबका वाटर लेवल एक समान है। इसका मतलब आप कह सकते हैं कि सभी बर्तनों में दाब भी क्या है, एक समान है, क्योंकि किसी भी पॉइंट पर द्रव के किसी भी पॉइंट पर जो उसका प्रेशर या दाब होता है वह उसकी ऊंचाई के समानुपाती होता है, अनुपाती होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है कि प्रतिबंधित मार्ग से गुजरते समय यदि दबाव में तेल का प्रवाह हो तो इसका क्या कारण है। क्या कहना है, what is the case for oil flow under pressure while passing through the restricted passage. Restricted passage मतलब जो प्रतिबंधित है, जहां से हमारा ऑयल नहीं निकाल सकता है, उसमें से हम जबरदस्ती उसको प्रेशर दे करके अगर ऑयल को उसमें से निकालते हैं तो क्या होगा भाई, अगर कहीं से जगह से नहीं निकलने के लिए जबरदस्ती अगर आप ऑयल को वहां प्रेशर देके निकालोगे तो ऑयल और उस सरफेस के बाद बहुत ज्यादा फ्रिक्शन होगा, जिसकी वजह से तेल क्या होगा, गर्म हो जाएगा, हीट हो जाएगा, मतलब उसकी उष्मा में वृद्धि हो जाएगी। तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा, इंक्रीज हीट, उष्मा में वृद्धि। भाई अगर वहां पे रिस्ट्रिक्टेड एरिया मतलब जगह नहीं है और उसमें से आप जबरदस्ती ऑयल को प्रेशर देकर के निकाल रहे हो तो उसमें क्या होगा भाई, उसका फ्रिक्शन होगा और इसकी वजह से तेल गर्म हो जाएगा, हीट उसमें बढ़ जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। कह रहा है कौन सा वाल्व सिस्टम के दबाव को बहुत अधिक बढ़ने से रोकता है यदि दबाव रेगुलेटिंग वाल्व खराब हो जाता है। देखिए सिस्टम में हमारा प्रेशर वाल्व के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था कि प्रेशर वाल्व अलग अलग टाइप का था, प्रेशर रिलीफ वाल्व था, प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व था, प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व था। देखिए प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व का काम क्या है कि रेगुलेट करते रहना। प्रेशर वाल्व का काम यही है कि जो भी हमारा सिस्टम हाइड्रोलिक सिस्टम है, न्यूमेटिक सिस्टम है, तो जो भी हमारा सिस्टम में जो चल रहा है, ठीक है, जो हमारा सिस्टम चल रहा है, सिस्टम में प्रेशर एक समान बना रहे। ऐसा ना हो कि प्रेशर ज्यादा बढ़ जाए, क्योंकि ज्यादा अगर सिस्टम में जो भी आपका हाइड्रोलिक सिस्टम है, न्यूमेटिक सिस्टम है, अगर उसमें प्रेशर किसी वजह से बढ़ जाएगा तो फिर सिस्टम को नुकसान करेगा, आपका पिस्टन सिलेंडर कुछ भी फट सकता है, पाइपलाइन फट सकती है, या फिर प्रेशर कम रहेगा तब भी सही से काम नहीं करेगा। तो प्रेशर एक बराबर बना रहे और प्रेशर ज्यादा भी ना हो तो प्रेशर हमारे वाल्व लगे होते हैं, प्रेशर रेगुलेटर वाल्व लगे होते हैं जो मेंटेन करते रहते हैं। लेकिन मान लीजिए किसी वजह से आपने वो लगा रखा है पर किसी वजह से प्रेशर रेगुलेटर वाल्व भी खराब हो गया आपका, भाई मैकेनिकल चीजें खराब हो सकती है, प्रेशर रेगुलेटर वाल्व अगर खराब हो गया तो उस केस में आप कैसे बचोगे। वही कह रहा है कि अगर आपका प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व खराब हो जाता है तो फिर अगर हमारे सिस्टम में अधिक दबाव से कैसे बचा जाएगा, तो प्रेशर में अधिक दबाव ना बढ़े कैसे बचा जाएगा, तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, रिलीफ वाल्व, या इसी को प्रेशर रिलीफ वाल्व कहते हैं। क्या बोलते हैं, प्रेशर रिलीफ वाल्व। यह वाला जो फिगर है ऑप्शन बी आपका सही होगा, प्रेशर रिलीफ वाल्व। देखिए प्रेशर रिलीफ वाल्व भी लगा होता है और यह जो हमारा पाइपलाइन, हमारा जो सिस्टम होता है उसके साथ यह भी पाइपलाइन मान लीजिए जा रही है तो उसी के साथ इसको भी कनेक्ट कर दिया जाता है। तो अगर इस पे देख रहे हैं जो स्प्रिंग का प्रेशर है वो प्रेशर उतना ही रहता है जितना हमारा सिस्टम में प्रेशर होना चाहिए। सिस्टम में हमारा जितनी प्रेशर की आवश्यकता है उतना ही प्रेशर के साथ स्टीम इस पोपेट को यहाँ दबाए रखती है। तो हमारा जो होगा स्प्रिंग इसको दबाए रखेगी, तो हमारा ऑयल या फिर जो वायु होगा वह इधर जो भी ऑयल होगा वो क्या होगा हमारा इधर फ्लो नहीं करेगा, क्योंकि ये अभी वाल्व बंद है। लेकिन अगर किसी वजह से इस सिस्टम का प्रेशर बढ़ जाए, आपका रेगुलेटिंग वाल्व खराब है, वो प्रेशर को मेंटेन नहीं कर पाया और आपका सिस्टम में क्या हुआ, प्रेशर बहुत ज्यादा होने लगा। जब प्रेशर ज्यादा होगा तो इधर भी प्रेशर पड़ेगा, क्योंकि आपको मालूम है द्रव में हमेशा दाब चारों दिशाओं में एक समान लगता है। तो यहां भी द्रव के द्वारा यहां भी दाब पड़ेगा और जब प्रेशर ज्यादा हो जाएगा तो क्या होगा, ये स्प्रिंग दब जाएगी और यहाँ पोपेट या पीछे को हट जाएगा और इसमें से ऑयल निकल करके, यहाँ देखिए टी लिखा हुआ है टैंक, मतलब ऑयल निकल करके वापस टैंक में चली जाएगी और ये तब तक जाएगी जब तक कि हमारे सिस्टम का प्रेशर नॉर्मल ना हो जाए। नॉर्मल होते ही फिर यह क्या होगा, स्प्रिंग का प्रेशर फिर ज्यादा हो जाएगा, ये इसको बंद कर देगा, फिर ऑयल होना बंद हो जाएगा। तो हम लोग इसी की मदद से बचते हैं, प्रेशर रिलीफ वाल्व की मदद से अधिक प्रेशर से बचा जा सकता है। चेक वाल्व क्या है, तो चेक वाल्व देखिए यह है, चेक वाल्व को नॉन रिटर्न वाल्व भी कहते हैं, मतलब एनआरवी बोलते हैं। यह एक दिशा में जाने की अनुमति देता है, दूसरी दिशा में नहीं। इसको मैं पीछे बता चुका हूं, बार बार हम लोग उसमें टाइम खराब नहीं करेंगे, ठीक है। प्रेशर वाल्व अभी हम लोगों ने देखा कि प्रेशर वाल्व हमारे अलग अलग टाइप के होते हैं भाई, प्रेशर रिलीफ वाल्व है, प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व है और हमारा प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व है। डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व देखिए यह जो फिगर डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व का, डायरेक्शनल कंट्रोल वाल्व क्या होता है, दिशा को कंट्रोल करने के लिए, मतलब द्रव के बहने की दिशा को कंट्रोल करेगा। द्रव के बहने की शुरुआत करना और बंद करना भी इसी डायरेक्शनल कंट्रोल वाल्व का ही काम होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे। ये सब चीजें पहले भी आया हुआ है। देखिए कह रहे हैं 90% से अधिक हाइड्रोलिक प्रणाली की विफलता का कारण बनती है। किस वजह से ज्यादातर 90% से अधिक कारण क्या है जिस वजह से हाइड्रोलिक सिस्टम जो हमारा चल रहा है वो फेल हो जाता है, वो विफल हो जाता है, रीजन क्या है उसका यह पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए जो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन दे रखा है हाइड्रोलिक द्रव का दूषितकरण। जो हम लोग हाइड्रोलिक सिस्टम में द्रव लिक्विड या ऑयल यूज कर रहे हैं, अगर वह लिक्विड या ऑयल सही नहीं है, वह दूषित करण है, उसमें कण है आपके दूषित है, मतलब आपका जो द्रव है या फिर जो ऑयल वह शुद्ध नहीं है, उसमें अशुद्धि मिली हुई है, दूषित कण वगैरह है, तो पंप में जाएंगे, पंप को नुकसान करेंगे। उसके बाद जितने भी हाइड्रोलिक सिस्टम है, पिस्टन में, सिलेंडर में, सबसे होते हुए पाइपलाइन से होते हुए गुजरेंगे, वाल्व से होते हुए गुजरेंगे, तो हर जगह वह अशुद्धि जाएगी और उस वाल्व को, आपके हाइड्रोलिक सिस्टम को, सबको नुकसान पहुंचाएगी। और फिर कुछ ना कुछ वजह से वाल्व खराब हो जाएगा, कभी वाल्व से लीकेज हो जाएगा, कभी पिस्टन आपका खराब हो जाएगा, तो हमारा क्या करेगा, हाइड्रोलिक सिस्टम को फेल कर देगा, विफल कर देगा। क्या मेन रीजन है भाई, मेन सबसे जरूरी क्या है हाइड्रोलिक सिस्टम में, मेन ऑयल या लिक्विड ही तो जरूरी है। अगर वही दूषित पहुंच गया पूरे, क्योंकि वो पूरे सिस्टम तो होते हुए गुजरेगा, वही दूषित पहुंच गया तो पूरे सिस्टम को ही खराब कर देगा, फेल कर देगा। तो वही मेन हमारा हाइड्रोलिक सिस्टम में जो हमारा हाइड्रोलिक द्रव यूज होता है, अगर वह दूषित करण है तो वही हमारा नुकसान करेगा मेन, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, किस प्रकार के फिल्टर से पंप को तरल पदार्थों के दूषित होने से बचाने में मदद मिलती है। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछ रहा है हमारा कि किस प्रकार का हमारा फिल्टर से पंप को तरल पदार्थों के दूषित होने से बचाने में मदद मिलती है। ऑप्शन में है आपके suction filter, magnetic filter, absorbent filter, mechanical filter. सबका काम देखते हैं हम लोग ना। देखिए मैकेनिकल फिल्टर क्या होता है, तो मैकेनिकल फिल्टर का देखिए फिगर यह वाला है। मैकेनिकल फिल्टर, मैकेनिकल फिल्टर में हमारी जाली नुमा मतलब मेटल की जाली लगी होती है इस फिल्टर के अंदर, इधर से हमारा इन होता है और इधर से आउट होता है। तो ये इन जाली से गुजरते हुए हमारा द्रव निकल जाता है, तेल होगा या द्रव जो भी होगा इस जाली से गुजरते हुए निकलेगा। इस मैकेनिकल फिल्टर को स्ट्रेनर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्ट्रेनर भी बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा भाई, देख रहे हैं लोहे की जाली है, तो ये क्या कि बड़े कणों को, मतलब जो हमारे बड़े कण है उनको रोकने के लिए यह यूज किया जाता है मैकेनिकल फिल्टर। ठीक है, एब्सॉर्बेंट फिल्टर, तो यह वाला जो फिगर है हमारा एब्सॉर्बेंट, यह वाला जो फिगर है एब्सॉर्बेंट फिल्टर का है, मतलब सोखने वाला या अवशोषी फिल्टर होता है। इसका काम होता है कोई विशेष प्रकार, विशेष साइज का, मतलब जो परिवर्तन हो रहा, मतलब विभिन्न साइजों के विशेष प्रकार के पदार्थों को रोकने के लिए। ठीक है, विभिन्न साइज के दूषित कण हो या विभिन्न किसी विशेष प्रकार के दूषित कण हो, उनको रोकने के लिए हमारा एब्सॉर्बेंट फिल्टर यूज किया जाता है। मैग्नेटिक फिल्टर, यह जो है हमारा मैग्नेटिक फिल्टर होता है, नाम ही है मैग्नेटिक। मैग्नेटिक का मतलब या चुंबक को सॉरी मैग्नेटिक मतलब चुंबक होगा, चुंबक मतलब ये लोहे को आकर्षित करेगा, मतलब जो हमारे द्रव में या तेल में जो हमारे लोहे के कण है, पार्टिकल है, उनको उनसे अलग करने के लिए मैग्नेटिक फिल्टर यूज किया जाता है। तीनों फिल्टर के बारे में मैंने बताया, जो पूछा हुआ था वह तो कहीं मिला नहीं, इसका मतलब बचा क्या आपका सक्शन फिल्टर। तो देखिए सक्शन फिल्टर मैंने यहाँ इस पाइप, इस हाइड्रोलिक सिस्टम में दिखा रखा है कि यहाँ पे देखिए पंप है, पंप क्या कर रहा है, पंप यहाँ से ये रिजर्वायर है जिसमें ऑयल भरा हुआ है या लिक्विड भरा हुआ है। पंप को यहाँ से इस ऑयल लिक्विड को खींचना था, तो पंप यहाँ बोला गया किस प्रकार के फिल्टर से पंप को तरल पदार्थों के दूषित होने से बचाने में मदद मिलती है। ठीक है, कि पंप भी हमारा खराब ना हो ना। यहाँ पे देखिए वो type of filter protect the pump from fluid, मतलब पंप की सुरक्षा करे इन दूषित तेलों से। तो देखिए अगर पंप में हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, डायरेक्ट तेल को खींचते हैं, सक्शन लाइन होती है, सक्शन यहाँ करता, पंप यहाँ से खींचता और उधर हाइड्रोलिक सिस्टम में भेजता। तो अगर हम लोग यहाँ पे तेल में जो गंदगी होती है वो पंप के अंदर चला जाता तो पंप को नुकसान करता, भाई पंप को भी तो खराब करेगा। तो फिर इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जहां पे पंप को सक्शन करना था तेल को, तो पंप और इस रिजर्वायर और इस तेल के बीच में हमने क्या किया, एक यहाँ पे लगा दिया स्ट्रेनर या कहिए हमारा फिल्टर। यही हमारा सक्शन लाइन फिल्टर था कि पंप के सक्शन लाइन में लगा दिया हमने, सक्शन फिल्टर लगा दिया। अब यह सक्शन फिल्टर क्या है, अब जब पंप तेल खींचेगा तो यह तेल पहले इस फिल्टर में आएगा, फिल्टर से छन करके अब यह पंप के अंदर जाएगा तो पंप को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो ऑप्शन यहाँ पे यही सही हो जाएगा जो सक्शन फिल्टर होता है वही हमारे पंप की रक्षा करता है। अभी सक्शन फिल्टर है, सक्शन वाली जगह पे लगा हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। ये क्वेश्चन तो पहले भी आया हुआ था। कह रहा है स्नेहन की प्रणाली कौन सी है? देखिए लुब्रिकेटिंग किया जाता है किसी भी सिस्टम का, लुब्रिकेटिंग इसलिए करते रहते हैं कि जिससे हमारे पार्टों में घिसाव कम हो, टूट फूट कम हो और हमारे सिस्टम की लाइफ बढ़ जाए। कोई भी पार्ट है भाई, अगर डायरेक्ट आपस में घिस रहे हैं, स्लाइड करने वाले पार्ट है, तो घिसेंगे, फ्रिक्शन होगा और वह जल्दी घिस जाएगा तो टूट फूट होगा, आपके पार्ट की लाइफ कम हो जाएगी, आपकी मशीन की लाइफ कम हो जाएगी। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, उन पार्टों के बीच में जहां भी दो पार्ट आपस में स्लाइड कर रहे हो, घिस रहे हो, वहां पे हम उसके बीच में ऑयल ग्रीस वगैरह डालते हैं जो लुब्रिकेशन का काम करता है। लुब्रिकेटिंग या ऑयल या ग्रीस डालने से क्या होगा, आप दोनों पार्टों के बीच में अब वो ऑयल की पतली परत आ जाएगी या वह ग्रीस आ जाएगा, जिसकी वजह से वो दोनों पार्ट आपस में ना घिस करके उस तेल के ऊपर चलेंगे, तो उनके पार्ट आपस में कम फ्रिक्शन करेंगे, इससे उनकी लाइफ भी बढ़ जाएगी, हमारा पावर भी कम खर्च होगा। ठीक है, तो यह क्या है, तो यहाँ देखिए यहाँ पे एक शाफ्ट दिख रही है हमें और यह एक हमें ऑयल दिख रहा है कि यहाँ पे ऑयल भरा हुआ। इस शाफ्ट के ऊपर एक रिंग डाल दी गई है भाई, गोल सा रिंग जैसा डाल दिया गया। तो जब शाफ्ट चलेगी तो यह रिंग भी टकरा के इसके शाफ्ट के साथ घूमेगी और यहाँ तेल में टकराती रहेगी, तेल टकराता रहेगा तो तेल छिटक छिटक करके स्नेहन करता रहेगा। तो यह एक तरह से स्प्लैश फीड सिस्टम है। और स्प्लैश फीड सिस्टम में कौन सा वाला है, इसमें रिंग डाल करके स्नेहन किया जा रहा है तो रिंग ऑयलिंग वाला है। कौन सा वाला है, रिंग ऑयलिंग वाला स्नेहन हो गया, क्योंकि रिंग डाल करके हम लोग स्नेहन कर रहे हैं। देखिए हमारा जो लुब्रिकेटिंग सिस्टम होता है ना, मेन तीन टाइप का होता है, इसको ध्यान रखिएगा। कौन कौन सा होता है, मेन तीन टाइप का होता है। Gravity feed system, gravity feed system होता है। दूसरा जो होता है हमारा प्रेशर फीड होता है, ठीक है, फोर्स फीड या प्रेशर फीड, फोर्स फीड या प्रेशर फीड सिस्टम, ये स्नेहन करने की विधियां हैं, ठीक है। और जो तीसरा होता है हमारा स्प्लैश फीड सिस्टम होता है, splash feed system. Gravity feed का मतलब जो गुरुत्वाकर्षण की वजह से लुब्रिकेशन हुआ आपका, जैसे अगर कोई चीज ऊपर, मतलब तेल को हमने ऊपर रख दिया और वह टपक टपक कर नीचे कोई हमारी बेयरिंग है और ऊपर से नीचे टपक टपक करके अगर लुब्रिकेटिंग कर रहा है तो तेल ऊपर से नीचे क्यों गिर रहा है, ग्रेविटी की वजह से। तो ग्रेविटी की वजह से टपक करके लुब्रिकेटिंग कर रहा है तो ग्रेविटी फीड सिस्टम कहलाएगा। या फिर फोर्स फीड में क्या है कि हम उसमें प्रेशर देंगे, प्रेशर के द्वारा उस तेल को बाहर निकालेंगे। जैसे ऑयल can वगैरह वाला होता है ना, हम ऐसे ऐसे दबाते हैं बट उसको बार बार तो प्रेशर के द्वारा वो निकलता है, तो हमारा फोर्स फीड या प्रेशर फीड में आ जाएगा। स्प्लैश फीड में मतलब छिटक करके आपका होगा ना, तीनों चीजें हो गई क्लियर। फोर्स में फोर्स लगा करके, स्प्लैश फीड में छिटक करके। तो यहाँ पे जैसे छिटक करके हो रहा था तो स्प्लैश फीड सिस्टम के अंतर्गत ही, लेकिन रिंग डाल के हमने किया तो रिंग वाली। स्प्लैश सिस्टम कब बोलते हैं, यह वाला जो फिगर है, यह जो आपको फिगर दिख रहा है ना, यह स्प्लैश वाला है, यह भी स्प्लैश का ही है, यह भी स्प्लैश का रिंग ऑयलिंग वाला है। इस स्प्लैश में क्या है, हमने एक अवयव को यहाँ तेल में लटका दिया है। जैसे जैसे पिस्टन ऊपर नीचे होगा यह अवयव यहाँ पे टकराएगा तेल से और छिटक छिटक कर स्नेहन होता रहेगा, तो इसलिए इसको स्प्लैश फीड सिस्टम कहते हैं, ठीक है। वीक फीड क्या है, तो यह देखिए वीक फीड वाला है। इसमें क्या किया गया है, तो इसको हम लोग हमेशा जिस पार्ट का भी स्नेहन करना होता है ना उस पार्ट के ऊपर रखते हैं इसको। यहाँ पे देखिए टाइट कर दिया जाता है, कस दिया जाता है और वहां से टपक करके उतरता है। यहाँ पे क्या है, वीक फीड, वीक का मतलब बत्ती होता है। जैसे पहले आप लोग लालटेन जलाते थे या दिया जलती थी, तो उसमें अभी भी दिए जलाते हैं जो आप लोग घी वगैरह के दिए, तो उसमें बत्ती के रूप में क्या रुई डाल देते हैं। रुई क्या करता है, उस तेल को सोखता रहता है और उस आग इसलिए जलती रहती है। बराबर क्या करेगा, तेल को या घी को वह रुई सोखती रहती है और आग को जलाता रहता है। अगर आप डायरेक्ट रुई डाल करके नीचे छोड़ देंगे तो तेल को धीरे धीरे सोख करके नीचे टपकाता रहेगा, ठीक है। तो वो किस वजह से, ग्रेविटी फीड सिस्टम की वजह से। तो वही ग्रेविटी की वजह से टपकता रहता है ना। तो वही चीज यहाँ पे देखिए, इसमें ऑयल भर दिया जाता है। ऑयल भरने के बाद हम क्या किए, इसमें एक बत्ती डाल दिए, कपड़े की या फिर किसी चीज की बत्ती बना करके हमने यहाँ डाल दिया, और बत्ती से क्या होगा, यह तेल को सोख करके नीचे बूंद बूंद टपकाता रहेगा। किस वजह से टपकता है, ग्रेविटी फीड की वजह से। इसलिए वीक फीड सिस्टम जो है यह ग्रेविटी फीड सिस्टम के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आएगा, ग्रेविटी फीड के अंतर्गत आएगा, क्योंकि इसमें से यह तेल को सोख करके बूंद बूंद टपकाता रहेगा। और टपकता किस वजह से, ग्रेविटी की वजह से टपकता है। Manual screw down system, manual screw देखिए यह वाला है। इसमें देखिए तेल भर दिया, यहाँ पे ग्रीस भर दिया जाता है। ग्रीस भरने के बाद क्या होता है, यहाँ पे देखिए थ्रेड कटा हुआ, इसके ऊपर जो ढक्कन है ना इस पे थ्रेड कटा हुआ। जब इस ढक्कन को टाइट करेंगे तो ये ढक्कन क्या करेगा, इसको दबाते हुए आगे बढ़ेगा। तो यहाँ से देखिए यहाँ जगह बनाओ तो इसमें से ग्रीस बाहर निकलेगी। तो हमने क्या किया, एक तरह फोर्स लगाया ना ढक्कन को, जब हम इस पे टाइट कर रहे हैं, ढक्कन पे थ्रेड कटा हुआ, इसमें ग्रीस भरा हुआ, जब ढक्कन को हम लोग मैनुअली टाइट करेंगे, जब टाइट करेंगे तो यहाँ पे ढक्कन धीरे धीरे नीचे को आएगा। जब नीचे को खिसकते हुए इस थ्रेड पे बढ़ते हुए आएगा तो इस पे प्रेशर पड़ेगा, प्रेशर पड़ेगा तो ग्रीस यहाँ से निकलते हुए बाहर गिरेगी। तो हम प्रेशर या फोर्स लगा करके इसको निकाले, तो इसीलिए किसमें आ जाएगा, फोर्स फीड या प्रेशर फीड सिस्टम के अंतर्गत आ जाएगा मैनुअल स्क्रू डाउन सिस्टम जो है हमारा, ठीक है। या इसे मैनुअल स्क्रू डाउन ग्रीसर भी बोलते हैं, क्योंकि ये ग्रीस को हम निकालता है इस तरह से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। कह रहा है स्नेहक के उस गुण का नाम क्या है जो उच्च दबाव या भार सहन कर सकता है। उच्च दबाव या भार को कौन सहन कर सकता है, तो भाई विस्कोसिटी। मैंने बताया ये चीज पहले, विस्कोसिटी का मतलब श्यानता होता है, श्यानता का मतलब तेल के गाढ़ेपन से। तेल जितना ज्यादा मोटा उसका विस्कोसिटी उतना ज्यादा होगी। अगर तेल हमारा गाढ़ा नहीं है, पतला है, तो उसका विस्कोसिटी भी कम है। विस्कोसिटी से मतलब होता है जब तेल या फिर द्रव की होती है ना, वो कई सारी परतों में होती है, तो प्रत्येक परत जो बहने की कोशिश करती है, दूसरा परत उसके बहने का विरोध करता है, तो इनमें यह जो घर्षण बल लगता है वही हमारा विस्कोसिटी होता है, ठीक है। ऑयलनेस क्या है, तैलीयता। देखिए ऑयलनेस या तैलीयता से मतलब है आपका चिपचिपापन से, कि किसी भी तेल में जितना ज्यादा चिपचिपापन होगा, ऑयलनेस होगा, वह उतना ही अच्छा हमारा होगा। किसके लिए, लुब्रिकेटिंग के लिए, क्योंकि ऑयल में जितना ज्यादा चिपचिपापन होगा, ऑयलनेस होगी, तैलीयता होगा, वो उतने अच्छे से फैल करके वहां पे गीला बनाया रहेगा, चिपचिपा बनाया रहेगा, जिससे कि लुब्रिकेटिंग हमारी अच्छे से होती रहेगी।
फायर पॉइंट क्या है, तो जिस पॉइंट पर हमारा क्या हो, जिस पॉइंट पर हमारा लुब्रिकेट, जो हमारा लुब्रिकेटर है, स्नेहक है, जिस पॉइंट पे हमारा क्या करे, आग पकड़ ले। फायर पॉइंट मतलब जलने लगना, तो जिस पॉइंट पे हमारा आग पकड़ लेता है स्नेहक, उसी को फायर पॉइंट बोलते हैं। फ्लैश पॉइंट क्या है, तो जिस पॉइंट पे हमारा स्नेहक क्या करे, वाष्प बन के उड़ना प्रारंभ कर दे। जिस पॉइंट पे हमारा स्नेहक गर्म होकर के भाप के रूप में उड़ना प्रारंभ कर दे वह फ्लैश पॉइंट होता है, और जिसपे आग पकड़ लेता है वह फायर पॉइंट होता है। दोनों को ध्यान रखना हमें, ठीक है। फ्लैश पॉइंट क्या है पता है आपको, जब किसी तेल पे आपका प्रेशर ज्यादा बढ़ जाएगा ना, तो उस समय फ्लैश पॉइंट भी उसका बहुत जल्दी हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे। कह रहा सामान्य प्रयोजन वाली मशीनरी तेल का फ्लैश बिंदु क्या है। देखिए सामान्य प्रयोजन वाली मशीनरी तेल का पूछ रहा है, तो सामान्य प्रयोजन के लिए जो मशीनरी तेल यूज किया जाता है ना, उसके लिए जो इसका फ्लैश बिंदु होता है 160 डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? और गियर ऑयल के लिए, गियर ऑयल के लिए जो होता है हमारा गियर तेल के लिए जो है 204 डिग्री सेल्सियस होता है फ्लैश पॉइंट, जबकि सामान्य प्रयोजन के लिए 160 वाला होता है। दोनों हमें ध्यान रखना है ना कि सामान्य प्रयोजन का जब पूछेगा तो 160 डिग्री। एक मिनट, कैमरे में कुछ दिक्कत आ रही है क्या, कहाँ से टकरा है, एक सेकंड थोड़ा रुक जाएगा ना। चलिए ठीक है, थोड़ा सा कैमरे में कुछ दिक्कत आ रही थी, ठीक लग रहा है। चलिए तो यहाँ पे क्लियर हुआ, सामान्य प्रयोजन वाली जो मशीनरी तेल ऑयल का फ्लैश पॉइंट होता है, मतलब जिस पर वह हमारा जो लुब्रिकेटर है या जो स्नेहक है वो क्या हो, वाष्प में बदलना शुरू कर दे, वह उसके लिए 160 डिग्री सेल्सियस पे बदलना शुरू कर देता है। जबकि गियर ऑयल के लिए जो हमारा होता है उसका फ्लैश पॉइंट जो होता है क्या होता है, 204 डिग्री सेल्सियस होता है। और वहीं पे बात किया जाए घूमने वाला द्रव, किसकी बात करेगा, घूमने वाला जो द्रव ऑयल होता है, घूमने वाला जो द्रव ऑयल होता है, ठीक है, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, घूमने वाले द्रव ऑयल की बात कर रहे हैं, तो उसका कितना रहता है हमारा, इसका जो रहता है वह 196 भी होगा और 210 डिग्री सेल्सियस भी होगा, 196 भी होगा, 210 डिग्री सेल्सियस भी होगा। वो किस पे डिपेंड करता है, तो जो सर्वो सिस्टम हमारा अलग अलग टाइप के आते हैं ऑयल, अगर सर्वो सिस्टम 32 वाला है तब उसका 196 डिग्री सेल्सियस होता है। और यहीं पे अगर हमारा क्या हो, सर्वो सिस्टम 32 की जगह पे क्या हो, 57 वाला हो, 81 वाला हो, 100 वाला हो, सब अलग अलग आते हैं ना। इन तीनों के लिए क्या रहता है, इन तीनों के लिए हमारा 210 डिग्री सेल्सियस होता है।
आई बात समझ में? 210 के ऊपर आएगा जब सर्वो सिस्टम 57 81 100 कोई होगा, किसमें, घूमने वाले द्रव ऑयल में, तब हमारा 210 डिग्री सेल्सियस फ्लैश पॉइंट होगा। 196 डिग्री फ्लैश पॉइंट कब होगा? जब हमारा घूमने वाले द्रव ऑयल में सर्वो सिस्टम 32 यूज किया जा रहा हो। तो इसको भी हमें ध्यान रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। कह रहा है इस क्लच का नाम क्या है? यहाँ पे एक क्लच दिखाया गया है, यह दरअसल पॉजिटिव क्लच का ही एक प्रकार है। पॉजिटिव क्लच तब कहते हैं जब उसमें कोई स्लिप ना हो। जो हम पावर देंगे एक शाफ्ट से दूसरे, पूरी की पूरी पावर हमारा एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट पे ट्रांसमिट हो जाएगी। तो ये हमारा पॉजिटिव क्लच होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें दांते बने होते हैं, ये आपस में फंस करके चलते हैं, तो फिर कोई भी नुकसान नहीं होता है पावर, तो इसलिए पॉजिटिव क्लच बोलते हैं। पॉजिटिव क्लच में ये कौन सा वाला है? तो पॉजिटिव क्लच में यह डॉग क्लच है। कौन सा? इसको डॉग क्लच बोलते हैं। यह लगभग 150 मीटर प्रति मिनट पे चलता है और जब यह इंगेज होता है तो इसमें झटका लगता है। दांते वाले जब ये इंगेज होता है तो इस सिस्टम में एक बार झटका लगता है, ठीक है। और इसको हम लोग जनरली चलती हुई अवस्था में अलग और नहीं जोड़ सकते, इसको रुकती है, इसको रोक करके तब दोनों को इंगेज करते हैं। तो ये हमारा डॉग क्लच हो गया। एयर क्लच क्या है? तो देखिए यह वाला जो फिगर है हमारा एयर क्लच का है। एयर क्लच में कोई भी मैकेनिकल समायोजन नहीं होता है, कोई भी मैकेनिकल समायोजन नहीं होता। यह कैसे काम करता है? तो यह एयर के प्रेशर के द्वारा ही जुड़ा रहता है। एयर क्लच जो है हमारा एयर के वायु के प्रेशर के द्वारा ही जुड़ा होता है, कोई भी अलग से मैकेनिकल समायोजन इसमें नहीं होता। तो इसको अगर हमें चलाना है तो हमें बराबर इसमें एयर क्लच वाले में क्या होगा, बराबर वायु का दाब बनाए रखना पड़ेगा। जैसे ही वायु का प्रेशर आप रिलीज करेंगे क्लच तुरंत ओपन हो जाएगा, खुल जाएगा। कोन क्लच क्या है? ठीक है, तो यह जो कोन क्लच है ना, यह फ्रिक्शन क्लच के अंतर्गत आता है। कोन क्लच किसके अंतर्गत आता है? कोन क्लच और सिंगल प्लेट क्लच, यह दोनों क्या है? दोनों फ्रिक्शन क्लच के अंतर्गत आते हैं। कोन क्लच और सिंगल प्लेट क्लच और एक मल्टी प्लेट क्लच भी होता है, तीनों यह फ्रिक्शन क्लच के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि इनमें जो पावर ट्रांसमिट होती है इनके फ्रिक्शन की वजह से होती है। कोन क्लच में आप देख रहे होंगे एक शाफ्ट जो है कोन के जैसा प्रोजेक्शन बना हुआ है और दूसरे शाफ्ट में कोन के जैसा छिद्र बना हुआ है। यह शाफ्ट इसके अंदर जाएगी तो दोनों आपस में जब अंदर घुसेंगे तो यह फ्रिक्शन की वजह से दूसरा वाला भी पार्ट घूमने लगता है। तो यह कोन क्लच होता है हमारा। सिंगल प्लेट क्लच में क्या है? तो देखिए यहाँ पे ज्यादातर हमारा ऑटोमोबाइल वाहन में यूज होता है। ऑटोमोबाइल वाहन वगैरह जो होते हैं हमारे ऑटोमोबाइल्स में इसको सिंगल प्लेट क्लच यूज किया जाता है। जैसे ब्रेक वगैरह हम लोग लगाते हैं ना, तो वही चीज यहाँ पे देखिए, इसमें एक ही प्लेट होती है, सिंगल प्लेट होती है फ्रिक्शन वाली, इसलिए सिंगल प्लेट क्लच कहते हैं। और इसमें अब देखिए पैडल यहाँ पे लगा, पैडल लगा होता है। जब पैडल पे यहाँ पे हम लोग प्रेशर लगाएंगे देखिए स्प्रिंग के प्रभाव से यह क्लच जुड़ा रहता है। जैसे ही हम लोग पैडल पे प्रेशर लगाते हैं स्प्रिंग का दाब कम हो जाता है और यह क्लच खुल जाता है। आप लोग गाड़ी वगैरह में यही तो होता है, हम लोग क्लच दबा करके गियर को चेंज कर लेते हैं, क्लच दबाते हुआ डिसएंगेज हो जाता है। तो उसी टाइप का देखिए सिंगल प्लेट क्लच है जो ऑटोमोबाइल्स में इसी तरह होता है ना, हम लोग पैर से क्लच को दबाते हैं या यहाँ पे स्प्रिंग के दबाव को कम करेगा, तुरंत हमारा क्या होगा, प्लेट जो होगा वो खुल जाएगा, उसको हम गियर चेंज कर लेते हैं। तो ये सिंगल प्लेट क्लच होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्या है, इस स्नेहन प्रणाली का नाम क्या है? देखिए यह दिखा रखा है, यहाँ पे क्या हो रखा है, यहाँ पे एक तत्व को लटकाया गया है और यहाँ पे तेल में यह टकरा रहा है, घूम रहा है और इसका क्या कर रहा है, छिटक छिटक करके स्नेहन हो रहा है। इसका मतलब कौन सा वाला होगा, स्प्लैश वाला होगा। कौन सा होगा, थोड़ा सा इसको मैं छोटा कर देता हूं, ठीक है। कौन सा सिस्टम होगा, स्प्लैश फीड सिस्टम होगा, स्प्लैश लुब्रिकेटिंग वाला। वीक फीड वाला ग्रेविटी फीड के अंतर्गत आता है, जिसमें एक बत्ती डाल देते हैं और यहाँ से तेल टपक टपक करके लुब्रिकेटिंग होता रहता है, ठीक है। रिंग ऑयलिंग वाला स्प्लैश फीड सिस्टम के अंतर्गत ही आता है। रिंग ऑयलिंग वाला, इसमें एक रिंग लगा दिया जाता है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, शाफ्ट के ऊपर एक रिंग डाल देते हैं, या तेल में डूबा रहता है, शाफ्ट चलती है, रिंग टकरा टकरा के घूमती है और छिटक करके और स्नेहन करती रहती है। आसान है, रिंग डला हुआ है, रिंग ऑयलिंग, कुछ याद ही नहीं करना है। ग्रेविटी फीड, तो देखिए जो वीक फीड वाला है ग्रेविटी फीड के अंतर्गत ही आता है। वीक फीड हो गया। ऑयल कैप हो गया। ऑयल कैप में क्या होता है कि एक कैप में जो होता है इस तरह से रहता है, इसमें ऑयल भर करके रख देते हैं और यहाँ से हमारा तेल छिद्र में से टपक टपक करके गिरता रहता है, तो ऑयल कैप वाला हो जाता है, वीक फीड हो जाता है, यह सब ग्रेविटी फीड के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है इस क्लच के प्रकार का नाम दे। मुझे नहीं लग रहा कि इसे बताने की जरूरत, अभी जस्ट हम लोगों ने पीछे देखा था। कौन सा क्लच है, एयर क्लच है। कौन सा एयर क्लच है? इनमें कोई भी मैकेनिकल समायोजन नहीं होता है। यह क्लच वायु के दबाव के द्वारा ही जुड़ा रहता है, जैसे ही वायु का प्रेशर रिलीज करेंगे क्लच ओपन हो जाता है। मल्टी प्लेट क्लच, देखिए हमने पीछे बात किया था, सिंगल प्लेट क्लच मिला था, multi plate clutch, single plate clutch और कोन क्लच मैंने बताया था, तीनों फ्रिक्शन क्लच के एग्जांपल है एक तरह से। जो सिंगल प्लेट क्लच होता है वह कम शक्ति पारित करने के लिए, ट्रांसमिट करने के लिए यूज किया जाता है, जबकि जो मल्टी प्लेट क्लच होता है ना, इसमें दो या दो से अधिक फ्रिक्शन प्लेट भी होती है और दो या दो से अधिक हमारी जब फ्रिक्शन प्लेट हो तो ये मल्टी प्लेट क्लच कहलाती है और इसमें पावर ज्यादा ट्रांसमिट की जा सकती है। तो जो मल्टी प्लेट क्लच है, यह वाला फिगर है, देखिए यहाँ पे मल्टी प्लेट क्लच का इसमें दो दिखाया गया है, एक यह फिगर दिखाया गया है डिसएंगेज की स्थिति में, देखिए यहाँ दोनों शाफ्ट अभी अलग है, फिर ये दोनों नजदीक आने की कोशिश कर रही है, देखिए यह प्लेट बीच के नजदीक आ गया है यहाँ पे, तो यह इंगेज स्थिति है, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक जो शाफ्ट पर है हमारा क्या लगा होता है, एक शाफ्ट पे फ्रिक्शन प्लेटें लगी होती है और एक शाफ्ट पे मेटेलिक प्लेट लगी होती है, तो दोनों शाफ्ट पे अलग अलग प्लेटें होती है, आपस में जुड़ करके चलते हैं। कोन क्लच, कोन क्लच यह वाला फिगर है हमारा, यह भी हमारा क्या है, फ्रिक्शन प्लेट का एक एग्जांपल अभी पीछे जस्ट मैंने बताया। ओवर राइडिंग क्लच क्या होता है, तो देखिए यह जो फिगर है हमारा ओवर राइडिंग क्लच है। क्या हमारा ओवर राइडिंग, जहां हमें मशीनों के आंतरिक भाग को अधिक स्पीड में चलाना हो तो वहां पे हम लोग ओवर राइडिंग क्लच यूज करते हैं। ओवर राइडिंग क्लच में क्या होता है हमारा, यहाँ देख रहे होंगे यह एक इनर भाग है, इनर भाग के साथ यहाँ पे हमारे सिलिंड्रिकल रोलर्स हैं, स्टील के सिलिंड्रिकल स्टील के रोलर्स या बॉल रहते हैं, ठीक है। और यह बाहरी वाला भाग होता है हमारा, आउटर पीस होता है। तो जब यह इनर पीस हमारा जब इस साइड को घूम रहा है, जब रोटेट कर रहा है क्या, Clockwise direction. जब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा तेजी से तो यह बॉल क्या होगी, बॉल यहाँ रही होगी, तुरंत स्पीड की वजह से पीछे आकर के यहाँ टकरा जाएगी। टकराएगी तो क्या क्या इस वाले अंदर वाले प्लेट से फंस गई और ये बाहर वाले प्लेट के दोनों आपस में फंस गए। इसी तरह से सभी बॉल आपस में फंस गया और बाहर वाले पीस को घुमाने लगते हैं, बाहर वाले पार्ट को भी घुमाने लगते हैं। लेकिन अगर जैसे ही हम इसे विपरीत साइड में घुमाएंगे यह तुरंत डिसएंगेज होगा। कैसे? जब हम विपरीत साइड में घुमाएंगे तो क्या होगा, विपरीत साइड में घुमाने पर यह जो हमारे बॉल है भाई, यह अब इधर को घूमेगा तो यह बॉल खिसक करके यहाँ आ जाएगा। जब इस साइड आएगा तो देखिए इधर कम जगह है, इधर आएगा तो फिर बॉल के बीच और बाहरी के बीच गैप मिल जाएगा, ये बॉल खिसक करके यहाँ आ जाएगी। जब विपरीत चलेगा तब एंटी क्लॉकवाइज जब चलने लगेगा, इधर को चलाएंगे तो यह बॉल तुरंत खिसक करके यहाँ चली आएगी, यह बॉल खिसक करके यहाँ चली आएगी, तो इनका बाहरी पीस से बाहरी हिस्सा से संपर्क टूट जाएगा और यह क्लच ओपन हो जाएगा, मतलब बाहरी पार्ट को घुमाना बंद कर देगा। तो यह हमारा ओवर राइडिंग क्लच होता है। इस क्वेश्चन में चलेंगे। कह रहा है कि दांतेदार चेन ड्राइव का क्या लाभ है। यह हम लोग पहले भी देख चुके हैं, पीछे के पार्ट में क्वेश्चन आ चुका है, यह दोबारा दे दिया यहाँ पे। देखिए इसका काम क्या होता है भाई, जो हमारा दांतेदार चेन ड्राइव होती है या कह लीजिए जो टूथ जो चेन ड्राइव होता है, इसका मेन काम है, इसको साइलेंट चेन भी कहते हैं। टूथ चेन ड्राइव को, टूथ the chain drive को साइलेंट चेन ड्राइव भी बोलते हैं, क्योंकि इस सिस्टम में आवाज नहीं आती। इसके देखिए दांते जैसे दिख भी रहे हैं चेन ड्राइव में, और ये आवाज नहीं करता और एक यूनिफॉर्म मोशन देता है, मतलब एक कंटिन्यू लगातार देता है ना। Provide noiseless and uniform drive, मतलब शांत और यूनिफॉर्म का मतलब है कि एक लगातार एक कंटिन्यू मोशन प्रदान करता है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। कह रहा है गैस संक्षारक प्रभाव प्राप्त करने के लिए पानी में घुलनशील तेल का अनुपात क्या होता है। What is the ratio of soluble oil added to water to get non corrosive effect. Non corrosive effect मतलब उसका कहीं वो कोरोजिव का मतलब क्या, जंग लग जाना, तो जंग ना लगे उसके लिए जो हम लोग क्या करते हैं, soluble oil added to water जो मिलाते हैं तो उनका अनुपात क्या रहता है, सॉल्युबल ऑयल में वाटर और उनका अनुपात क्या रहता है, तो वह अनुपात आप लोग जनरली आपको याद होगा, आप लोग पढ़े होंगे 1:20 होता है, शायद याद हो तो याद होगा। क्या अनुपात होता है घुलनशील तेल का, पानी में घुलनशील तेल का जो अनुपात रहता है 1:20 का रहता है। कितने का रहता है? 1:20 का। लेकिन यहाँ देखेंगे तो उस टाइप का ऑप्शन ही नहीं है। आप कहोगे यार आप क्या करें, यहाँ तो पता नहीं क्या अलग अलग दे रखा है। तो देखिए उसी अनुपात को आपको दशमलव में बदलना पड़ेगा। 1:20 का मतलब क्या, आप कह सकते हैं 1/20। अब इनका अनुपात निकाल लीजिए, इस रूप में निकाल लीजिए दशमलव के रूप में। तो भाई 1:20 होता है हमें मालूम है, लेकिन वो ऑप्शन में है नहीं, ऑप्शन में अलग टाइप का दे रखा है, तो हम इसे लिख लेंगे 1/20। अब इसमें भाग दीजिए, देखिए एक में आपको भाग देना है कितने का, 20 का देना है, जाएगा नहीं जाएगा, आप क्या करोगे दशमलव लगाओगे, क्या लगाओगे, दशमलव लगाओगे।
जीरो आगे लगाया ना लगाया कोई फर्क नहीं पड़ता। आप यहाँ पे पहले क्या करेंगे, दशमलव लगाएंगे, दशमलव लगाएंगे या जीरो बढ़ जाएगा। अभी भी 20 है, 10 अभी भी नहीं जाएगा, फिर एक जीरो बढ़ाएंगे, एक और जीरो बढ़ा लेंगे, तब जाकर के 100 होगा। कितनी बार जाएगा, 20 25 100, कितनी बार गया 100, कट गया। यहाँ पे कितनी बार गया, 0.05 कह सकते हैं, 0.05 के 0.05 के। तो इस वाले के करीब कौन सा है, तो ये देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन हमें दिख रहे हैं, एक 0.05208333 पता नहीं क्या दे रखा है, और दूसरे वाले में देखिए 0.055555 लिखा हुआ है। तो हमारा ये ऑप्शन डी वाला फिर हम सही मान लेंगे, ठीक है, क्योंकि 0.05 आना चाहिए, तो दोनों में दो अंक है इसमें और आगे भी 555 ही लिखा हुआ है, तो मतलब ये वाला हमारा सही हो जाएगा। इसमें 283 चेंज कर दिया है, तो इसीलिए ये वाला सही हो जाएगा ना, 0.05555 वाला जो है, तो ऑप्शन डी हम सही कर देंगे कि ये सही होगा। तो आपको एक संबंध 20 अनुपात याद है, एकदम सही है, बस उसी में एक में 20 का भाग दे दीजिए, जो आएगा उसी से जो एग्जैक्ट मिल रहा होगा, मैच कर रहा होगा, उसको सही कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है इस स्नेहन की प्रणाली का क्या नाम। देखिए इसलिए हमारा क्वेश्चन का काम बन जा रहा है बार बार ना, क्योंकि हम लोग चारों ऑप्शन को सॉल्व कर दिए हैं, तो बार बार जब क्वेश्चन आ रहा है तो लग रहा है कि अरे तो हम अभी देख रखे हैं कौन सा वाला है भाई। इस तेल में हमने एक बत्ती डाल करके यहाँ पे टपका रहे हैं, मतलब ग्रेविटी फीड सिस्टम में यह कौन सा वाला है, वीक फीड वाला है। कौन सा वाला है, वीक फीड वाला, ऑप्शन यही दे रखा है वीक फीड। स्प्लैश फीड कौन सा होगा, तो देखिए यह वाला जो है हमारा स्प्लैश फीड है, एक तत्व को डाल करके तेल को हम लोग यहाँ पे छिटका करके लुब्रिकेटिंग कर रहे हैं। रिंग ऑयलिंग क्या है, यह भी स्प्लैश फीड के अंतर्गत आएगा, लेकिन एक रिंग डाल करके हम लोग यहाँ पे लुब्रिकेटिंग करते हैं। साठ पे एक रिंग डाल दिया जाता है, रिंग तेल में टकराता रहता है और लुब्रिकेटिंग करता रहता है। हैंड प्रेशर फीड सिस्टम, तो यह हमारा किसमें आता है, यह हमारा प्रेशर फीड में या फोर्स फीड सिस्टम के अंतर्गत आता है। यहाँ पे देखिए दिखाया गया फोर्स के द्वारा हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, लुब्रिकेटिंग करेंगे फोर्स के द्वारा, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या, यहाँ पे ऑयल टैंक है जिसमें ऑयल भरा हुआ है, यह ऑयल टैंक है जिसमें ऑयल भरा हुआ है, और ये हमारा पंप हो गया। पंप कैसा, हैंड पंप के जैसा है। तो यहाँ पे ऑयल भरा हुआ है या पंप हो गया, यहाँ से ये पाइपलाइन गई है, और देखिए ये पाइप टू बियरिंग, मतलब यहाँ से जो भी बियरिंग पे जहाँ पे हमें करना है लुब्रिकेटिंग, यहाँ पे ऊपर ले जाकर के फिर यहाँ पे जगह बना दिया गया, ये बियरिंग के सामने कर दिया गया कि ये बियरिंग पे गिरे। तो जब हमें लुब्रिकेटिंग करना होगा तो क्या करेंगे, एक लोग आएंगे धीरे से पंप को चला देंगे। जैसे हैंड पंप चलाते हैं, हैंड पंप चलाते हैं पानी निकलने लगता है, तो पंप को चलाएंगे तो क्या होगा, हैंड पंप नीचे से पानी खींच करके ऊपर दे देता है। पंप क्या करेगा, पंप को जब आप ऐसे चलाओगे तो पंप यहां से ऑयल टैंक से यहां से ऑयल को खींचेगा और इस लाइन में भेजेगा, और यहां आकर के जो यहाँ पे बना होगा यहाँ से गिरने लगेगा तेल, और हमारी बियरिंग की जो है लुब्रिकेटिंग हो जाएंगी। तो यह हमारा क्या होता है, हैंड प्रेशर फिट होता है, ठीक है। चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, कह रहा है स्नेहक का उपयोग करने का उद्देश्य क्या, हम लोग लुब्रिकेंट यूज क्यों करते हैं पूछ रहा है। भाई लुब्रिकेंट क्यों यूज करते हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जहां दो पार्ट आपस में स्लाइड करने वाले हैं, रगड़ कर रहे हो, तो उनके बीच में फ्रिक्शन ज्यादा लगता है, जिससे पार्ट हमारे घिस जाते हैं, पार्ट जल्दी घिस जाएंगे तो मशीनों में टूट फूट होगी, हमारी मशीन की लाइफ कम हो जाएगी। तो मशीन की लाइफ बढ़ाने के लिए पार्ट जल्दी घिसे ना, इसके लिए हम लोग उनके बीच में क्या करते हैं, लुब्रिकेंट या स्नेहक का यूज करते हैं, जिससे हमारे क्या हो, मशीन के पार्ट जल्दी घिसे ना और उनकी लाइफ बढ़ जाए, मतलब घिसाव को रोकने के लिए, टूट फूट को रोकने के लिए। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन पहला ही है प्रिवेंट वियर, घिसने से रोके, घिसने से बचाए। यहाँ पे ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। आगे के जो क्वेश्चंस हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। Thank you.